अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद अरसलान और endnote की वीडियो सीरीज़ की इस वीडियो में हम देखेंगे कि endnote 20 को कैसे इंस्टॉल करना है और फिर इसके इंटरफेस को भी हम गो थ्रू करेंगे, इसका ओवरव्यू करेंगे। पर बिफोर installation आप अगर विंडो यूज़र हैं तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि endnote 20 सिर्फ विंडो 10 या फिर अबव पे ही इंस्टॉल हो सकता है। और अगर आप मैक यूज़र हैं तो endnote 20 OS Mojave और OS Catalina पे इंस्टॉल हो सकता है। चलें अब हम endnote 20 को इंस्टॉल करते हैं। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया होगा, वहाँ से आपने ये जिप फाइल endnote 20 की आपने डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड करने के बाद इसको अनजिप कर लेना है। तो इसके अंदर आपको मिलेगा endnote 20 का सॉफ्टवेयर और उसकी की। तो मैं जो है पहले इस की को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, और कॉपी करने के बाद endnote 20 को इंस्टॉल करना शुरू करता हूँ। आपने इस पर डबल क्लिक करना है, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है, उसके बाद I have product की में आपने वो प्रोडक्ट की जो है पेस्ट करनी है। आपने ख्याल रखना है कि आपने कॉपी पेस्ट करना है, खुद से नहीं लिखना। और उसके बाद जो है नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहाँ पे आप जो है अपना नाम या फिर कुछ भी लिख सकते हैं। Next, next, I accept license agreement, next, और टिपिकल रहने दें और इसको सी पे इंस्टॉल करें। मैं जो है ओवर राइट ऑर्डर फाइल पे क्लिक करूँगा और उसके बाद इसको नेक्स्ट कर दूँगा और इसको नेक्स्ट, और ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। ले जी, ये मेरा दो मिनट के अंदर ये जो है सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया। मैं इसको फिनिश करता हूँ और इसको क्लोज़ कर देता हूँ। अब हम जो है endnote को न्यू ऐप्स में जाके यहाँ से चला सकते हैं। तो मैं यहाँ से endnote को ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद आपने इसको अपडेट कर लेना।
नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है और ये आपका अपडेट होना शुरू हो जाए। ले जी, मेरा endnote 20 जो है अपडेट हो गया टू endnote 20.4.1 और मैं इसको फिनिश कर देता हूँ। और इसने जो है अपडेट ने थोड़ा ज़्यादा टाइम लिया installation से, तो आपने जो है ऑल ऐप पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने यहाँ से इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो आपने पहला काम करना है वो है क्रिएट लाइब्रेरी। अगर आपके पास ऑलरेडी कोई लाइब्रेरी मौजूद है तो आप वो भी ओपन कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्रिएट न्यू लाइब्रेरी पे क्लिक करूँगा और मैं डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बना लूँगा endnote के नाम से। इसमें हम अपनी लाइब्रेरी को क्रिएट करेंगे। ले जी, मेरी न्यू लाइब्रेरी क्रिएट हो गई है। तो जिस फोल्डर में हमने लाइब्रेरी क्रिएट की होगी, अगर आप वो फोल्डर ओपन करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक फ़ाइल है और एक फोल्डर है। तो ये तो endnote की लाइब्रेरी है और ये जो डॉट डाटा वाला फोल्डर है इसके अंदर आपके रेफरेंस से रिलेटेड जो भी डाटा होगा यहाँ पे स्टोर होगा। मसलन के पीडीएफ, कोई भी ग्राफिक, पिक्चर, टेबल एक्सेट्रा कुछ भी है वो यहाँ पे स्टोर होगा। और आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि इन दोनों चीज़ों को आपने एक साथ ही रखना है। ले जी, चलें हम अब बात करते हैं अपने endnote के इंटरफेस के हवाले से। तो इंटरफेस को डिस्कस करने के लिए मैं यहाँ पे एज अ रेफरेंस एक रेफरेंस ले लेता हूँ ऑनलाइन सर्च के थ्रू। यहाँ पे आपको विद इन endnote आपको डिफरेंट डेटाबेसेस के लिंक दिए होंगे, आप किसी पे भी क्लिक करके उस डेटाबेस में जो है रेफरेंस को सर्च कर सकते हैं। तो मैं इस डेटाबेस के अंदर जो है किसी रेफरेंस को सर्च करता हूँ। मैं यहाँ पे एक कीवर्ड है ग्रीन, उसको टाइप करता हूँ और मैं सर्च पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये मेरे पास जो है इस डेटाबेस के अंदर इस कीवर्ड के लिहाज से जो भी रेफरेंस होंगे या जिन रेफरेंस में ये कीवर्ड आ रहा होगा तो वो मेरे पास यहाँ पे लिस्ट अप होना शुरू हो जाएंगे। तो मैं यहाँ से जो है एक रेफरेंस ले लेता हूँ, जैसे ये एक बुक है, मैं इसको जो है सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद जो है मैं इसको अपने ऑल रेफरेंस में ड्रैग कर लेता हूँ। ड्रैग करने के बाद मैं अपना ऑल रेफरेंस खोलता हूँ। ये आप देखेंगे मेरे पास यहाँ पे एक रेफरेंस आ चुका है। तो जब मैं इस रेफरेंस पर क्लिक करूँगा तो मेरे पास जो है साइड विंडो पे जो है इस रेफरेंस से रिलेटेड समरी आ जाएगी और हम इस रेफरेंस को एडिट भी कर सकते हैं। इसके साथ जो है इसकी जो पीडीएफ है वो भी अटैच कर सकते हैं। तो इस विंडो में जो है आप इस रेफरेंस से रिलेटेड जो भी डाटा है उसको देख सकते हैं, उसको एडिट कर सकते हैं, उसको अटैच कर सकते हैं। तो ये जो है इसका रेफरेंस फॉर्मेट है। इस रेफरेंस का आप जो है यहाँ पे डिफरेंट फॉर्मेट भी चेंज कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आप फाइल में जाएं तो आप यहाँ से न्यू लाइब्रेरी क्रिएट कर सकते हैं, ओपन एग्जिस्टिंग लाइब्रेरी कर सकते हैं, अपनी लाइब्रेरी को शेयर कर सकते हैं और उसके बाद अपनी लाइब्रेरी की कॉपी बना सकते हैं। इसको थ्रू ईमेल आप शेयर भी कर सकते हैं, एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं और ये सारे रेफरेंस जो आप लिस्ट अप करेंगे उसके बाद इंपोर्ट कर सकते हैं, प्रिंट। और अगर आपने किसी के साथ लाइब्रेरी मैनुअली शेयर करनी है तो आप अपनी लाइब्रेरी को कंप्रेस करके शेयर कर सकते हैं। विदाउट कंप्रेस अगर आप शेयर करेंगे तो वो आपकी लाइब्रेरी उसके पास ओपन नहीं होगी। एडिट में जो है आप इसका फ़ॉन्ट साइज़ जो है रेफरेंस वगैरह या स्टाइल वगैरह चेंज कर सकते हैं। अगर आप प्रेफरेंसेस में जाएं तो, तो आपको जो डिस्प्ले फील्ड हैं इस रेफरेंस के लिहाज से आप अप टू टेन जो है कॉलम उनको डिस्प्ले कर सकते हैं यहाँ पे इस विंडो में। और इसमें जो है आप मैनुअली भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप कौन सी फील्ड को डिस्प्ले करना चाहते हैं यहाँ पे। और उसके बाद ये है डिस्प्ले फ़ॉन्ट, यहाँ से आप जो है इसका डिस्प्ले फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं। और इसके बाद जो है यहाँ पे फुल टेक्स्ट अगर आपने फाइंड करना है तो आप मैनुअली भी कोई यूआरएल है वो दे सकते हैं और ऑलरेडी जो है ये डिफरेंट डाटाबेसेस के यूआरएल सेलेक्ट हुए हुए हैं। और उसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है पीडीएफ हैंडलिंग। इसमें जो है आप जो पीडीएफ अटैच करेंगे उसको जो है ये ऑटो रीनेम कर देगा और आप कुछ भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं उसके मुताबिक ये ऑटो रीनेम हो जाएगी। और बाकी भी यानी कि इसी से रिलेटेड, इसी रेफरेंस से रिलेटेड चीज़ें हैं।
और अगर आप यहाँ पे ग्रुप में जाएं तो आप जो है ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं, ग्रुप सेट क्रिएट कर सकते हैं। और उसके बाद लाइब्रेरी में जाएं तो आप यहाँ पे जो है एडवांस सर्च पे क्लिक करेंगे तो आप जो है विद इन ये जो आपकी रेफरेंस लिस्ट होगी, कोई भी कीवर्ड दे के आप उस रेफरेंस लिस्ट में आप उसके मुताबिक सर्च कर सकते हैं। उसके बाद जो है आप जो है डुप्लीकेट भी फाइंड कर सकते हैं अगर आपके पास काफ़ी सारे यहाँ पे रेफरेंस हों। और उसके बाद जो है आप जो फील्ड्स हैं उनकी उनको चेंज वगैरह कर सकते हैं, यहाँ से लाइब्रेरी समरी देख सकते हैं। और उसके बाद टूल्स में जाएं तो आप जो है endnote की डिफरेंट जो एक्सटेंशन उसकी वेबसाइट पे अवेलेबल होंगी वो इंस्टॉल कर सकते हैं। आउटपुट स्टाइल में आप जो है अपना कस्टमाइज और आउटपुट स्टाइल क्रिएट कर सकते हैं। न्यू पे क्लिक करके आप स्टाइल मैनेजर में जाके आप जो है डिफरेंट स्टाइल को अगर वो यहाँ पे अपेयर नहीं हो रहे तो आप वहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, तो वो आपकी फील्ड में यहाँ और यहाँ पे अपेयर होना शुरू हो जाएंगे। और उसके बाद ये जो है बाकी रेफरेंस रिलेटेड चीज़ें हैं। इसके बाद अगर आप हेल्प पे क्लिक करें तो आप यहाँ से जो है endnote को जो है आप अपडेट कर सकते हैं, इसकी अपडेट चेक कर सकते हैं। और आप जो है endnote की कम्युनिटी में जा सकते हैं, सर्च नॉलेज बेस कर सकते हैं, इसकी जो है endnote का ट्रेनिंग पोर्टल यहाँ से ओपन कर सकते हैं। आप जो है endnote ऑनलाइन यूज़ कर सकते हैं, यानी कि आप endnote ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी, आपको वहाँ पे अकाउंट बनाना पड़ेगा इसके लिए। तो यहाँ पे endnote की जो है प्लगइन्स डिफरेंट वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। ले जी, इस वीडियो के लिए इतना ही। तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि हम जो है डिफरेंट डेटाबेसेस से कैसे रेफरेंस को ऐड कर सकते हैं अपनी लाइब्रेरी में, और उसके बाद कैसे उसके साथ पीडीएफ अटैच कर सकते हैं। फिर हम जो है इस एडिट फील्ड को गो थ्रू करेंगे, कैसे हम जो डिफरेंट चीज़ें ऐड कर सकते हैं। और दैट्स इट.